आइए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज़्यादा कमाने को मिला, ये शेयर में या निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में। वन वन टू थाउजेंड फोर्टीन को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था। छः साल बाद एक जनवरी दो हज़ार बीस को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था। लॉकडाउन में जब लोएस्ट पॉइंट पे मार्केट थी तभी तेईस मार्च को शेयर प्राइस थी और इंडेक्स था, और अभी शेयर प्राइस है और इंडेक्स है। अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज़्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टॉक में चार बातें होनी चाहिए। एक, लंबी अवधि में शेयर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए। दो, जब मार्केट में बड़ा फॉल आता है तो हमारा स्टॉक ज़्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले। तीन, जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टॉक तेज़ी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले। चार, हमारा शेयर अपने सेक्टर का टॉप शेयर होना चाहिए। इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेयर निफ्टी से बेटर है या नहीं, यानी कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे। अगर आपको सेक्टर का टॉप शेयर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। One one two thousand fourteen को एक लाख रुपए इस शेयर में इन्वेस्ट किए। छः साल बाद इस शेयर में इन्वेस्ट किए हुए एक लाख रुपए हो गए। मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हो गई और करंट शेयर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है। One one two thousand fourteen के दिन एक लाख रुपए निफ्टी फिफ्टी शेयर्स में इन्वेस्ट किए। छः साल बाद one one two thousand twenty के दिन वह एक लाख रुपए हो गए। मार्च दो हज़ार बीस में उस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हो गई और अभी की वैल्यू है। फर्स्ट पॉइंट में निफ्टी जीत गया, सेकंड पॉइंट में निफ्टी जीत गया, थर्ड पॉइंट में निफ्टी जीत गया। एक मिनट के लिए हमें यह भी सोचना चाहिए कि ये शेयर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले सात सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले सात सालों तक चले तो उनकी वैल्यू कहाँ पहुंचेगी। दो हज़ार बीस में किसका परफॉर्मेंस बेटर रहा, ये शेयर का या निफ्टी का? यह है पिछले एक महीने का रिटर्न, यह है दो महीने का रिटर्न, यह है तीन महीने का रिटर्न, यह है छः महीने का रिटर्न और यह है पिछले नौ महीने का रिटर्न। Thank you.